अस्सलाम वालेकुम my dear friends, कैसे हैं आप? आज हम सीखने वाले हैं कि एक कैंडल होती क्या है, एक कैंडल के कितने हिस्से होते हैं और ये कैंडल कैसे काम कर सकती है और ये किस तरीके से हमारी हेल्प करती है पैसा अर्न करने में। कैंडल की कितनी टाइप होती हैं, कैंडल के कितने हिस्से होते हैं, कैंडल बनती ही क्यों है, कैंडल का फ़ायदा क्या है, नुकसान क्या है, ये बुल क्या है, बियर क्या है। आज कैंडल की फुल बेसिक आपको सिखाऊंगा बड़ी डिटेल के साथ। और अगर आपको समझते हैं, अपने आप को समझते हैं कि मुझे बहुत ज़्यादा पता है कैंडल्स के बारे में, तो आप ये वीडियो ज़रा एंड तक देखें, आपको पता चलेगा कि कैंडल के बारे में ऐसी ऐसी चीज़ें आपको बताऊंगा कि जो आपने कभी सोची भी नहीं। सो वीडियो स्टार्ट करते हैं। My name is Raheel Nawaz and welcome to ForexUstaad.com। सबसे पहले एक चार्ट के ऊपर हमें चीज़ें नज़र आती हैं, वो क्या हैं। सबसे पहले तो मैं आपको क्लियर कर दूं कि there is a three type of chart. Number one line chart, number two bar chart and number three candlestick chart. ये तीन बेसिक चार्ट होते हैं किसी भी मार्केट में, चाहे आप फॉरेक्स करते हो, क्रिप्टो करते हो, स्टॉक ट्रेडिंग करते हो, फ्यूचर ट्रेडिंग करते हो, या फिर आप दुनिया की किसी भी मार्केट में कुछ भी ट्रेड करते हो, तो यही तीन चार्ट वहां पे इस्तेमाल होते हैं। लाइन चार्ट का तो आपको पता ही है। लाइन चार्ट बेसिकली एक लाइन बनती जाती है फ्लो के हिसाब से, डिमांड एंड सप्लाई के हिसाब से, जिसको एनालाइज करना बहुत ज्यादा मुश्किल होता है। दूसरे नंबर पे जो चार्ट एक मोस्ट पॉपुलर चार्ट है वो है बार चार्ट। ये है जी बार चार्ट जो मेरे हाथ में है। बार चार्ट इसके अंदर ओपन है, क्लोज है, हाई है, लो है, लेकिन इसकी बॉडी नहीं होती। बॉडी क्या चीज है ये हम देखते हैं candlestick, यानी कि जो तीसरे टाइप हमारा चार्ट है वो है candlestick chart. अब candlestick chart में छोटी छोटी कैंडल्स होती हैं। कैंडल उर्दू में बोले तो मोमबत्ती। मोमबत्ती के ऊपर वाली साइड पे जो आग जल रही होती है उसको बोलते हैं विक या स्पाइक। वो आग कभी-कभी काफी लंबी होती है, कभी-कभी छोटी होती है। वो धागा जो होता है उसको भी आप बोल सकते हैं कैंडल्स के अंदर जो होता है, और नीचे की साइड पे, और नीचे ये है बॉडी, ठीक है। तो candlestick के पांच हिस्से हैं मेन, बार चार्ट के भी पांच ही हिस्से हैं, ठीक है जी। अच्छा, इनके अंदर डिफरेंस क्या है वो देखते हैं हम। सबसे पहले हाई लो ओपन क्लोज, ठीक है जी, high low open close, high low open close, चार हिस्से हो गए। पांचवा हिस्सा है इसका वॉल्यूम, कि कितना बड़ा होता है, ये कितना छोटा होता है, ठीक है जी। यहां पे देखें ये भी बार चार्ट्स ही हैं, इसका हाई लो सेम बराबर ही है, ठीक है जी। अब candlestick मुझे ज्यादा अच्छी लगती है, ठीक है जी। candlestick में क्या होता है, high low open and close, ठीक है जी। अब कैंडल दो किस्म की होती हैं, बुलिश या बेरिश। बुलिश कैंडल हमेशा ग्रीन कलर की या ब्लू कलर की होती है, बेरिश कैंडल हमेशा रेड कलर की या ब्लैक कलर की होती है, ठीक है जी।
बुलिश या बेरिश कैंडल के अंदर पांच हिस्से हैं जिसके जरा गौर से सुनिएगा। मार्केट यहां से ओपन हुई, मान लीजिए ये 50 की है, नीचे आई 45 की प्राइस का एक लो लगाया, विक बनाई और फिर उसके बाद ऊपर चली गई, ऊपर 100 पे गई और 100 का हाई लगा के नीचे वापस आके इसने ऑलमोस्ट पैंसठ के ऊपर जाके या 75 के ऊपर जाके क्लोजिंग दे दी। चार हिस्से हो गए, ओपन, क्लोज, हाई, लो। पांचवा हिस्सा कौन सा है? पांचवा ये पूरी की पूरी वॉल्यूम या फिर इसको बॉडी को कह सकते हैं आप। बॉडी भी एक हिस्सा है जो कि आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिल रहा एक बार में, तो इसलिए बार से ज्यादा हमें candlestick अच्छी लगती है। ये जो तीन चार्ट मैंने बताए हैं आपको, line chart, bar chart and candlestick chart, सबसे ज्यादा most popular, most reliable candlestick chart. और हम candlestick chart की ही आपको ट्रेनिंग देंगे, जिसमें मैं आपको 35 से भी ज्यादा candlestick के पैटर्न्स पढ़ाऊंगा। candlestick के जो पैटर्न है, single candlestick pattern, double candlestick pattern and triple candlestick pattern, ये कैंडल्स मिलके पैटर्न्स बनाती हैं। तो सबसे पहले हम सिंगल candlestick पैटर्न लर्न करेंगे, जिसमें doji, hammer, inverted hammer, shooting star और पिन बार वगैरह वगैरह होंगे। उसके बाद हम double candlestick pattern and end पे ट्रिपल candlestick पैटर्न पढ़ेंगे। यकीन करें, अगर आप सिर्फ candlestick ही लर्न कर लें तो आप बहुत ज्यादा पैसा कमा सकते हैं। और ये वीडियो देखने वालों, ये जरूरी नहीं है कि आप फ्यूचर मार्केट पे ट्रेड कर रहे हो, आप फॉरेक्स में कर रहे हो, आप क्रिप्टो में कर रहे हो या पाकिस्तानी स्टॉक में या इंडियन स्टॉक में कर रहे हो। ट्रेडिंग कहीं पे भी होंगे, एनालिसिस के तरीके यही होंगे और कैंडल्स के तरीके या बार्स के तरीके या चार्ट के तरीके यही होंगे। सो, आज हमने क्या लर्न किया इसको समराइज कर लेते हैं। सबसे पहले हमने लर्न किया how many type of chart, उसके बाद हमने लर्न किया what is bar chart, what is candle chart and what is line chart. उसके बाद हमने लर्न किया कि what is specifically candle, candle के कितने हिस्से होते हैं और कितने टाइप की कैंडल्स होती हैं, ठीक है जी। उसके बाद हमने कैंडल को थॉरली पढ़ा है एंड आई होप uh, आपको बहुत मजा आया होगा। अब मैं कैंडल्स की थोड़ी सी आपको हिस्ट्री बता देता हूं। मेरे दोस्तों, ये japanese candlestick पैटर्न है। इसको जापानी candlestick पैटर्न क्यों कहा जाता है? क्योंकि सबसे पहले जापानी लोगों ने candlestick का इस्तेमाल करना शुरू किया था, इन्होंने कैंडल्स बनाना स्टार्ट की थी। वो कैसे? 18वीं सेंचुरी में सबसे पहले जापानीज लोगों ने, जो कि चावलों की तिजारत किया करते थे, candlestick मुतारफ करवाई। जब भी मंडी ओपन होती थी सुबह, तो वो अपना एक ओपनिंग पॉइंट बना लेते थे, लिख लेते थे कि 50 से मार्केट ओपन हुई है। उसके बाद मार्केट कितना नीचे गई है, फॉर एग्जांपल 45 तक आई है नीचे। उसके बाद मार्केट की प्राइस उस दिन में ये कितना ऊपर गई है, तो फॉर एग्जांपल इसने हाई लगाया है 100 का और ये नीचे आगे क्लोज हुई है 75 में, 75 में, तो ये एक कैंडल वो क्रिएट कर लेते थे अपने व्हाइट बोर्ड पे या ब्लैक बोर्ड पे, तो उनकी ये कैंडल बन जाती थी एक। इसी तरीके से अगले दिन आके वो एक नई कैंडल बना लेते थे, उससे अगले दिन आके एक नई कैंडल बना लेते थे। इससे पता चल जाता था उनके पूरे महीने में जो चावलों की जो ट्रेड हुई है वो किन किन रेट्स पे हुई है।
मैक्सिमम किस रेट पे ट्रेड होते रहे और मिनिमम किस रेट पे ट्रेड होते रहे हैं। अब जो उन्नीस सौ इक्यानवे में सबसे पहले एक बुक पब्लिश हुई candlestick की, उसमें इसको इंट्रोड्यूस करवाया गया अलग अलग टाइम फ्रेम में। एक मिनट की भी कैंडल हो सकती है, पांच मिनट की हो सकती है, एक घंटे की हो सकती है, थर्टी मिनट की हो सकती है, चार घंटों की हो सकती है, एक दिन की एक कैंडल हो सकती है, एक वीक की एक कैंडल हो सकती है और एक मंथ की भी एक कैंडल हो सकती है। और अब तो मैं देख रहा हूँ लॉन्ग टर्म जो ज़्यादा फॉलो करते हैं ज़्यादा लंबे अरसे के लिए, वो एक साल की भी एक कैंडल बना रहे हैं, वो चार्ट भी इस्तेमाल कर रहे हैं। तो माय डियर फ्रेंड, आप इनमें से कौन सा चार्ट इस्तेमाल करते हैं और मुझे ये भी बताइएगा कि आप किस टाइम फ्रेम पे ट्रेडिंग करते हैं। कमेंट में अपनी राय बताएं। ये बिल्कुल बेसिक लेवल की candlestick वीडियो आपको कैसी लगी और क्या आपके लिए इंफॉर्मेशन हेल्पफुल साबित हुई है, तो मुझे लाइक करें, कमेंट में अपनी राय पोस्ट करें और अपनी दुआओं में मुझे याद रखें। मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।